नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी साथियों का xmart study यूट्यूब चैनल पर। तो साथियों, आज इस क्लास में भारतीय संविधान यानी पॉलिटी के टॉप 200 क्वेश्चन आंसर क्लास में करेंगे। पूरे 200 प्रश्न इसी क्लास में आज देखने वाले हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सारे क्वेश्चन मैंने छाट छाट के सिलेक्टेड क्वेश्चन ही इस क्लास में लिया है, जो कि डायरेक्ट आपको आपके पेपर में देखने को मिलेगा। साथियों, अभी Bihar Police का पेपर चल रहा है और हर एक शिफ्ट में 10-10 क्वेश्चन जो है आपको भारतीय संविधान से देखने को मिले हैं। तो आज का ये क्लास कंप्लीट देख लीजिए, 10 नंबर आपके तो बिल्कुल पक्के हो जाएंगे, ठीक है। तो चलिए फिर बिना देरी किए हुए क्लास को शुरू करते हैं। भारतीय संविधान के महत्वपूर्ण 200 प्रश्न को आज इस क्लास में देखेंगे। आपको बता दें, Bihar Police के अलावा एसएससी का कोई भी एग्जाम हो, Delhi police, UP police, UPSSC, इसके अलावा बिहार का कोई भी एग्जाम हो स्टेट लेवल का, पीसीएस, यूपीएससी, रेलवे का कोई भी एग्जाम हो, सभी एग्जाम्स के लिए ये क्लास आपका महत्वपूर्ण होगा। तो चलिए देखते हैं आज के क्लास का पहला क्वेश्चन है, मूल अधिकारों का उल्लेख संविधान के किस भाग में किया जाता है या किया गया है? तो देखिए, मूल अधिकारों का उल्लेख संविधान के भाग तीन में किया गया है। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, भाग तीन। एक चीज और यहाँ याद रखिएगा कि मूल अधिकार संविधान के कितने से कितने अनुच्छेद में है। तो देखिए, मूल अधिकार जो है भारतीय संविधान के अनुच्छेद 12 से 35 में बताया गया है, ठीक है। तो फंडामेंटल राइट्स जो है वो अनुच्छेद 12 से 35 में है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संप्रभुता का निवास है किसमें? तो देखिए, भारतीय संप्रभुता का निवास किसमें होता है? भारत की जनता में। सिंपल सा क्वेश्चन है, करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, जनता में। आगे देखते हैं, भारतीय संविधान को कब अंगीकृत किया गया था या कब स्वीकृत किया गया था, यानी भारतीय संविधान को कब अपनाया गया था? तो देखिए, भारतीय संविधान को 26 नवंबर सन उन्नीस सौ उनचास को अपनाया गया था संविधान सभा के द्वारा। तो इसका राइट होगा ऑप्शन नंबर सी। और अगर आपसे पूछे भारतीय संविधान को कब लागू किया गया था, तो फिर राइट आंसर होगा 26 जनवरी 1950 को, याद रखना। आगे देखते हैं, देखिए, संविधान में राज्य द्वारा किस आयु वर्ग के बच्चों को निःशुल्क तथा अनिवार्य शिक्षा उपलब्ध कराने का प्रावधान है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 6 वर्ष से 14 वर्ष की आयु के बच्चों को बिल्कुल फ्री में यानी निःशुल्क जो है शिक्षा उपलब्ध कराने का प्रावधान भारतीय संविधान में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने संविधान की अंतरात्मा किसे कहा था? ये क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो देखिए, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने संविधान की अंतरात्मा ये मूल अधिकार को कहा था। Option number B right answer है, फंडामेंटल राइट्स को। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन ये रहा, निम्नलिखित राष्ट्रपतियों में से कौन निर्विरोध निर्वाचित हुआ था, यानी इनमें से कौन से वो राष्ट्रपति हैं जो कि निर्विरोध चुने गए थे? तो राइट है साथियों option number D, doctor Neelam Sanjiva Reddy, याद रखना। बाकी देखिए, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो कि भारत के पहले राष्ट्रपति थे और डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन ये भारत के पहले उपराष्ट्रपति थे।
अगला है, अब तक भारतवर्ष में कितने व्यक्ति उप प्रधानमंत्री के पद पर कार्य कर चुके हैं? तो साथियों याद रखिएगा आठ व्यक्ति। और अगर आपसे पूछे भारत के पहले उप प्रधानमंत्री कौन थे, तो सरदार वल्लभ भाई पटेल जी, याद रखना सरदार वल्लभ भाई पटेल जी जो हैं भारत के पहले उप प्रधानमंत्री थे। याद रखना उप प्रधानमंत्री पद का उल्लेख भारतीय संविधान में कहीं भी नहीं किया गया है। अगला क्वेश्चन है, जुलाई 2004 में लोक सुधार समिति ने एक रिपोर्ट प्रस्तुत की थी, इस समिति की अध्यक्षता किसने की थी? तो देखिए राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए पीसी होटा ने। ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, याद रखना पीसी होटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल में दल बदल विरोधी अधिनियम पारित किया गया था? तो साथियों दल बदल विरोधी अधिनियम जो कि दसवीं अनुसूची से संबंधित है, और देखिए इसको किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल में पारित किया गया था, तो राजीव गांधी के। राइट आएगा option number C Rajiv Gandhi. याद रखना राजीव गांधी सबसे कम उम्र में प्रधानमंत्री बनने वाले व्यक्ति हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को वेतन तथा भत्ते दिए जाते हैं किसके द्वारा? तो देखिए उच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश होते हैं उनको वेतन और भत्ता भारत की संचित निधि से दिया जाता है। इसके अलावा देखिए भारत के राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, राज्यों के मुख्यमंत्री, राज्यपाल, इन सभी को जो वेतन दिया जाता है वो भारत की संचित निधि से ही दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग में एक अध्यक्ष तथा कितने सदस्य होते हैं? तो देखिए राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग में साथियों टोटल पांच सदस्य होते हैं, ठीक है, उसमें से एक अध्यक्ष होता है, तो एक अध्यक्ष और चार सदस्य होगा, यानी करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी चार सदस्य और एक अध्यक्ष, टोटल पांच होता है। आज का अगला क्वेश्चन देखते हैं, तो देखिएगा ध्यान से, ये रहा स्क्रीन पर। संविधान निर्माताओं ने कौन सा लक्षण फ्रांस के संविधान से ग्रहण किया है? तो देखिएगा इनमें से कौन सा लक्षण है जो कि फ्रांस के संविधान से लिया गया है? तो साथियों गणराज्य व्यवस्था, स्वतंत्रता तथा समानता और बंधुत्व संबंधी सभी आदर्श। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान निर्माताओं ने कौन सा लक्षण कनाडा के संविधान से ग्रहण किया है? तो देखिए कनाडा के संविधान से option number D right answer होगा, एक सशक्त केंद्र वाली संघीय व्यवस्था। ऑप्शन नंबर डी, ये संघीय व्यवस्था को कनाडा के संविधान से लिया गया है। आगे देखते हैं, संसद द्वारा राष्ट्रीय संकट का अनुमोदन करने की समय सीमा क्या है? तो देखिए संसद द्वारा राष्ट्रीय संकट का अनुमोदन करने की जो समय सीमा है वो क्या है साथियों? तो याद रखिएगा सभी एक मास यानी एक महीने, ऑप्शन नंबर ए। चलिए फास्ट करेंगे क्लास को साथियों। अगला क्वेश्चन है, भारत में किस प्रकार की दलीय व्यवस्था है? तो देखिए भारत में जो दलीय व्यवस्था है वो है बहुदलीय व्यवस्था। करेक्ट होगा ऑप्शन नंबर सी बहुदलीय व्यवस्था। अगला क्वेश्चन है, सामान्यतः संसद के एक वर्ष में तीन अधिवेशन होते हैं, निम्न में से कौन सा एक असत्य है? तो देखिए संसद में एक वर्ष में सामान्यतः तीन अधिवेशन होता है, तो तीन तो सही है, एक कोई गलत है वही आपको छांटना है। तो बजट सत्र भी होता है, शीतकालीन सत्र भी होता है और मानसून सत्र भी होता है, लेकिन बसंत सत्र नहीं होता है। तो राइट होगा ऑप्शन नंबर सी बसंत सत्र।
संविधान में संशोधन का लक्षण किस देश के संविधान से ग्रहण किया गया है? तो साथियों देखिएगा, आर्टिकल यानी संविधान के अनुच्छेद 368 के अंतर्गत संविधान में संशोधन किया जाता है और ये दक्षिण अफ्रीका यानी साउथ अफ्रीका के संविधान से ग्रहण किया गया है। याद रखिएगा option number C South Africa. अगला क्वेश्चन है, भारत में प्रथम आम चुनाव कब हुए? तो देखिए भारत में पहली बार आम चुनाव उन्नीस सौ इक्यावन बावन में किया गया था। राइट होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है, भारतीय नागरिकों को मतदान का अधिकार किस आधार पर प्रदान किया गया है? तो ध्यान से देखिएगा, भारतीय नागरिकों को मतदान का अधिकार यानी वोट देने का अधिकार किस आधार पर प्रदान किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा आयु के आधार पर। करेक्ट है साथियों ऑप्शन नंबर ए। शिक्षा के आधार पर भी नहीं, संपत्ति के आधार पर भी नहीं, केवल आयु के आधार पर, है ना। यानी जिसकी आयु अठारह वर्ष से अधिक है वही मतदान कर सकते हैं ना, तो आयु के आधार पर option number A right answer हो जाएगा। अगला है, निम्न में से किस श्रेणी के व्यक्तियों को डाक द्वारा मतदान का अधिकार है? तो राइट होगा ऑप्शन नंबर बी, विदेश में बसे भारतीय मूल के लोगों को। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों देखिएगा, भारत का महान्यायवादी जो होता है अटॉर्नी जनरल, ये कब तक पद धारण कर सकता है? तो राइट आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत, यानी जब तक भारत के राष्ट्रपति चाहें। देखिए भारत के महान्यायवादी यानी अटॉर्नी जनरल जो कि भी वर्तमान में है आर वेंकटरमणी जी, जो कि सोलहवें हैं, ठीक है, याद रखना इनकी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति करते हैं और इसका प्रावधान संविधान के अनुच्छेद छिहत्तर में किया गया है, ठीक है। भारत के महान्यायवादी का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद छिहत्तर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की निर्वाचन व्यवस्था किस देश की निर्वाचन व्यवस्था पर आधारित है? तो साथियों याद रखिएगा काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ब्रिटेन के। ऑप्शन नंबर ए नहीं होगा, यहाँ गलत है। देखिए ब्रिटेन करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ब्रिटेन की। देखिए निर्वाचन पद्धति ये किस देश की देन है? ब्रिटेन की। अगला क्वेश्चन होगा, देखिए निम्न में से किसे मतदान का अधिकार प्राप्त है? तो मतदान का अधिकार मैंने अभी आपको बताया राज्य के वयस्क नागरिकों को, यानी जिनकी आयु 18 वर्ष से अधिक है। अगला क्वेश्चन है, संविधान निर्माताओं ने कौन सा लक्षण है जो कि ब्रिटेन के संविधान से ग्रहण किया है? तो देखिएगा संसदीय व्यवस्था, option number A correct answer हो जाएगा साथियों। ऑप्शन नंबर ए संसदीय व्यवस्था जो है वो ब्रिटेन के संविधान से लिया गया है। अगला है, संघीय मंत्री परिषद किसके प्रति उत्तरदायी होते हैं? तो याद रखिएगा संसदीय या संघीय मंत्री परिषद, परिषद जो होते हैं वो साथियों लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होते हैं। राइट होगा ऑप्शन नंबर बी लोकसभा के प्रति। भारत में नए राज्य की स्थापना किसकी अनुमति से की जाती है? अगर भारत में एक नए राज्य का गठन करना हो तो उसके लिए किसकी अनुमति ली जाएगी? तो याद रखिएगा संसद की अनुमति से। राइट होगा ऑप्शन नंबर सी संसद की अनुमति। चलिए आज का अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत के राष्ट्रपतियों में से कौन दार्शनिक राष्ट्रपति माना जाता है? तो साथियों भारत का दार्शनिक राष्ट्रपति किसे कहा जाता है? तो याद रखिएगा डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी को। तो राइट होगा option number B doctor Sarvepalli Radhakrishnan, जो कि भारत के दूसरे राष्ट्रपति थे।
अगला क्वेश्चन है, किस राज्य की विधानसभा के सदस्यों की संख्या सबसे अधिक है? तो देखिए, किस राज्य के विधानसभा के सदस्यों की संख्या सबसे अधिक है? तो उत्तर प्रदेश के। Option number C correct answer हो जाएगा। आज का अगला क्वेश्चन है, यदि नए राज्य की स्थापना की जाए तो संविधान की किस अनुसूची में संशोधन करना पड़ेगा? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा प्रथम अनुसूची में। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर है। जवाहरलाल नेहरू ने स्वतंत्र भारत के प्रथम प्रधानमंत्री के रूप में कब शपथ ली थी? तो देखिए, स्वतंत्र भारत के प्रथम प्रधानमंत्री के रूप में पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने कब शपथ ली थी? तो 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। Option number B right answer हो जाएगा। किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल में सबसे अधिक अविश्वास प्रस्ताव स्वीकार किए गए थे? तो देखिए राइट आंसर होगा नरसिम्हा राव के समय में। राइट होगा ऑप्शन नंबर ए। साथियों आप लोग क्लास को जरूर लाइक कर दीजिएगा। साथियों क्लास पसंद आए तो अपने सभी दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा। देखिए नेक्स्ट है, भारत के संविधान का संरक्षक किसे माना जाता है? तो साथियों भारत के संविधान का संरक्षक किसे माना जाता है? तो सर्वोच्च न्यायालय को। राइट होगा ऑप्शन नंबर बी, सर्वोच्च न्यायालय। अगला है, राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद जिसका गठन अक्टूबर उन्नीस में किया गया, इसकी अध्यक्षता कौन करता है? तो देखिए राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद जिसका गठन अक्टूबर उन्नीस में किया गया, इसकी अध्यक्षता कौन करते हैं? तो याद रखिएगा भारत के प्रधानमंत्री। करेक्ट होगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए नेक्स्ट है, भारत की योजनाओं के उद्देश्य का आधार क्या है? तो भारत की योजनाओं योजनाएं जो बनती है उनके उद्देश्य का आधार क्या है? तो याद रखना राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। राज्य का नीति निर्देशक सिद्धांत जो कि संविधान के भाग चार में वर्णित है और संविधान के अनुच्छेद 36 से इक्यावन में वर्णित है। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भारत का प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति था? तो देखिए करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Zakir Hussain. Option number A right answer है। अगला है, पंचायत राज की सबसे निचली इकाई कौन सी होती है? तो पंचायत राज की सबसे निचली इकाई क्या होती है साथियों? तो ग्राम पंचायत सबसे नीचे, उसके ऊपर होता है पंचायत समिति और उसके ऊपर होता है जिला परिषद, याद रखना। ठीक है, सबसे ऊपर होता है जिला परिषद और सबसे नीचे होता है ग्राम पंचायत। तो राइट होगा ऑप्शन नंबर ए। संविधान की दसवीं अनुसूची किस संशोधन द्वारा जोड़ी गई? तो देखिए राइट आंसर हो जाएगा बावनवें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा, जिसमें दल बदल कानून के बारे में बताया गया है। अगला है, निचली फौजदारी अदालतों के शिखर पर कौन सी अदालत है? यानी सबसे निचली अदालत कौन सी होती है? तो देखिएगा सबसे निचली अदालत होती है सेशन जज की अदालत। इसके ऊपर दूसरे नंबर पर आता है जिला जज का अदालत और उसके ऊपर आता है राज्य का उच्च न्यायालय। यानी सबसे ऊपर राज्य का उच्च न्यायालय और सबसे नीचे सेशन जज का अदालत, याद रखिएगा। वैसे तो सर्वोच्च होता है सुप्रीम कोर्ट, लेकिन ऑप्शन के अकॉर्डिंग यही आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सेशन जज का अदालत और सबसे ऊपर उच्च राज्य का उच्च न्यायालय। चलिए आगे देखते हैं, किस राज्य ने अभी तक पंचायत राज लागू नहीं किया है? तो देखिए केरल, पश्चिम बंगाल, असम, इन तीनों राज्यों में पंचायती राज लागू हो चुका है, लेकिन नागालैंड में नहीं। तो राइट होगा ऑप्शन नंबर सी नागालैंड। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस संघीय क्षेत्र में दो स्तरीय पंचायती राज है? यानी इनमें से कौन सा केंद्र शासित प्रदेश है जिसमें दो स्तरीय पंचायती राज है? तो याद रखिएगा दादरा तथा नागर हवेली में। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। किस संवैधानिक संशोधन द्वारा नगर पालिकाओं को संवैधानिक दर्जा दिया गया? तो राइट होगा साथियों चौहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा, ऑप्शन नंबर सी। प्रथम बार राज्यसभा का गठन कब किया गया? तो देखिए पहली बार राज्यसभा का गठन कब किया गया था? तो 3 अप्रैल उन्नीस सौ बावन को। राइट होगा option number C. Next question चलिए देखते हैं। अगला, निम्नलिखित में से किसे भारत के संविधान का पिता माना जाता है? तो भारत के संविधान का पिता माना जाता है डॉक्टर बी आर अंबेडकर को। तो करेक्ट होगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगला क्वेश्चन है, पंचायती राज किस विचारधारा पर आधारित है? तो देखिए पंचायती राज जो है यह साथियों लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण पर आधारित है। तो राइट होगा ऑप्शन नंबर सी, लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण। अगला है, भारत के संविधान के भाग तीन को जो कि मौलिक अधिकारों से संबंधित है, इसको क्या कहा गया है? तो देखिए भारत के संविधान का जो भाग तीन है इसको क्या कहा गया है? तो ए और बी दोनों, भारत का मैग्ना कार्टा और संविधान की आत्मा दोनों ही कहा जाता है, याद रखना। अगला है, वर्तमान में आठवीं अनुसूची में दी गई कुल भाषाओं की संख्या कितनी है? तो सिंपल सा क्वेश्चन है, बाईस भाषाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी चार भाषाएं संविधान की आठवीं अनुसूची में सम्मिलित की गई हैं? तो इनमें से कौन सी चार भाषाएं जो कि बाईस भाषाओं में से एक चार भाषाएं हैं? तो देखिए करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो option number A Bodo, Maithili, Santhali तथा डोगरी, ये चारों भाषाएं संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल है, याद रखना। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा को अनिश्चित काल के लिए कौन स्थगित कर सकता है? तो साथियों राइट आंसर होगा स्पीकर, यानी लोकसभा अध्यक्ष, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा को उसके निर्धारित कार्यकाल से पूर्व संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत भंग किया जा सकता है? तो राइट आंसर होगा अनुच्छेद पचासी का खंड दो के अंतर्गत। राइट होगा ऑप्शन नंबर बी, याद रखिएगा। ठीक है, देखिए लोकसभा को भंग किया जा सकता है भारत के राष्ट्रपति के द्वारा मंत्रिपरिषद की सलाह पर। इसका उल्लेख संविधान के अनुच्छेद पचासी के खंड दो में है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। कितनी बार लोकसभा को उसके निर्धारित कार्यकाल से पूर्व भंग किया गया है अभी तक? तो याद रखिएगा अभी तक छह बार किया जा चुका है। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा, छह बार। अगला है, संविधान के किस अनुच्छेद में भारत रत्न, पद्मश्री इत्यादि अलंकृत उपाधियों की स्थापना की गई है? तो राइट है अनुच्छेद अठारह में, याद रखना ऑप्शन नंबर बी। भारत के कितने राज्यों में विधान परिषदें हैं? तो साथियों भारत के कितने राज्यों में विधान परिषदें हैं? तो याद रखिएगा छह राज्यों में। Option number C correct answer होगा। अगला है, प्रशासनिक प्राधिकरण के निर्णय के विरुद्ध कोई भी पीड़ित सरकारी कर्मचारी किसके सम्मुख अपील कर सकता है? तो याद रखिएगा सर्वोच्च न्यायालय के सम्मुख, ऑप्शन नंबर ए।
प्रथम अल्पसंख्यक आयोग की स्थापना कब की गई थी? तो ध्यान से देखिएगा, प्रथम अल्पसंख्यक आयोग की स्थापना उन्नीस सौ उन्यासी में की गई थी। Option number D right answer है। अगला, संसद द्वारा पारित विधेयक पर राष्ट्रपति किस प्रकार की वीटो का प्रयोग कर सकता है? तो राइट है साथियों, सीमित वीटो, स्थगन वीटो, जेबी वीटो, उपरोक्त सभी प्रकार के वीटो का। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी शक्ति सर्वोच्च न्यायालय को प्राप्त है? तो देखिए, न्यायिक पुनर्विलोकन का अधिकार केवल सर्वोच्च न्यायालय के पास होता है, तो इसका राइट होगा ऑप्शन नंबर ए, न्यायिक पुनर्विलोकन। नेक्स्ट है, वर्तमान लोकसभा में सीटों का बंटवारा किस जनगणना के आधार पर किया गया है? तो राइट होगा साथियों ऑप्शन नंबर डी, 1971 के जनगणना के आधार पर। और ये कब तक वैसा ही रहेगा? तो 2026 ईस्वी तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस विधेयक द्वारा सरकार को राजस्व एकत्रित करने का अधिकार प्रदान किया जाता है? तो देखिएगा, किस विधेयक द्वारा सरकार को राजस्व एकत्रित करने का अधिकार प्रदान किया जाता है? तो करेक्ट है साथियों, वित्त विधेयक के द्वारा। केवल option number B right answer होगा, वित्त विधेयक के द्वारा। अगला है, बंबई, मद्रास तथा कलकत्ता उच्च न्यायालयों की स्थापना कब की गई थी? तो राइट है 1861 में। और अगर आपसे पूछे कि बंबई, मद्रास तथा कलकत्ता इन तीनों उच्च न्यायालयों में सबसे पुराना कौन है, तो कोलकाता उच्च न्यायालय याद रखना। अगला क्वेश्चन है, पहली बार किसी भी राज्य में राष्ट्रपति शासन कब लागू किया गया था? तो देखिए, संविधान के अनुच्छेद 356 के अंतर्गत भारत के राष्ट्रपति राज्यों में राष्ट्रपति शासन लागू करते हैं। तो किसी भी राज्य में पहली बार राष्ट्रपति शासन कब लागू किया गया था? तो देखिएगा करेक्ट आंसर हो जाएगा साथियों उन्नीस सौ बावन में। और कहां पर लागू किया गया था, पहला राज्य कौन सा था? तो याद रखिएगा पंजाब। ठीक है, पंजाब में पहली बार राष्ट्रपति शासन लागू हुआ था। देखिए, जवाहरलाल नेहरू द्वारा प्रस्तावित उद्देश्य प्रस्ताव को संविधान सभा ने कब स्वीकार किया था? तो राइट आंसर है 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को, याद रखना, ऑप्शन नंबर बी। प्रथम पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो देखिए, प्रथम पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो काका केलकर। करेक्ट है साथियों, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है, निम्न भाषाओं में से किस भाषा को क्लासिकल भाषाओं की श्रेणी में रखा गया है? तो इनमें से कौन सा भाषा है जिसको क्लासिकल भाषाओं की श्रेणी में रखा गया है? तो तमिल भाषा को। राइट होगा ऑप्शन नंबर बी, तमिल। किस राज्य में सूचना का अधिकार प्रयोग सर्वप्रथम किया गया था? यानी सबसे पहले कौन से राज्य में सूचना का प्रयोग लागू किया गया था? तो राइट आंसर होगा साथियों राजस्थान में। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, राजस्थान, याद रखिएगा। किसी राज्य में सर्वप्रथम राष्ट्रपति शासन लागू किया गया था? तो मैंने अभी जैसे कि बताया उन्नीस सौ बावन में सबसे पहले राष्ट्रपति शासन पंजाब में लागू हुआ था, याद रखिएगा Punjab, option number B. Speaker जो होते हैं लोकसभा अध्यक्ष, वो साथियों किस समिति का पदेन सभापति होता है? तो देखिए करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, याद रखिएगा नियम समिति का। राइट है ऑप्शन नंबर बी, नियम समिति। अगला है, किस राष्ट्रपति की मृत्यु अपने कार्यकाल पद पर रहते हुए हुई थी? तो देखिएगा साथियों डॉक्टर जाकिर हुसैन और डॉक्टर फखरुद्दीन अली अहमद, इन दोनों राष्ट्रपतियों की मृत्यु जो है उनके कार्यकाल के दौरान ही हुई थी। तो राइट है ऑप्शन नंबर डी, ए और बी दोनों।
स्पीकर की अनुपस्थिति में यानी लोकसभा अध्यक्ष की अनुपस्थिति में संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो राइट आंसर होगा लोकसभा का उप स्पीकर। याद रखिएगा। देखिए लोकसभा संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष। और जब लोकसभा अध्यक्ष उपस्थित नहीं रहता है तो उसकी अध्यक्षता करते हैं लोकसभा का उप स्पीकर। याद रखना। निम्नलिखित लेखों में से किस लेख का अर्थ है कि आप चाहे तो शरीर ले सकते हैं? तो साथियों ये किस लेख का यानी रीट का ये अर्थ है? तो याद रखिएगा बंदी प्रत्यक्षीकरण लेख का। राइट होगा ऑप्शन नंबर ए। अगला, राज्यसभा के सदस्यों को विधानसभा के सदस्य कैसे चुनते हैं? तो देखिए राज्यसभा के सदस्यों को विधानसभा के सदस्य कैसे चुनते हैं? तो प्रत्यक्ष मतदान के द्वारा। राइट होगा ऑप्शन नंबर ए। आगे देखते हैं, किस पंचवर्षीय योजना ने भारत में पंचायत राज प्रारंभ करने की सिफारिश की थी? तो साथियों राइट आंसर होगा दूसरी पंचवर्षीय योजना में, option number B correct answer है। अगला, राष्ट्रपति पद के लिए चुनाव किसके द्वारा कराया जाता है? तो राष्ट्रपति पद के लिए चुनाव किसके द्वारा कराया जाता है? तो भारत के निर्वाचन आयोग के द्वारा। Option number C right answer है। संविधान केंद्र सरकार की समस्त कार्यकारिणी शक्तियां किसे प्रदान करता है? तो देखिए संविधान केंद्र सरकार की समस्त कार्यकारिणी शक्तियां किसे प्रदान करता है? तो भारत के राष्ट्रपति को। राइट होगा ऑप्शन नंबर बी, याद रखना। अगला, निम्नलिखित लेखों में से किस लेख का शाब्दिक अर्थ है कि आपका अधिकार क्या है? तो साथियों ये किस लेख का अर्थ है? तो अधिकार परीक्षा लेख का, याद रखना ऑप्शन नंबर सी। अगला है, निम्नलिखित में से किसने राष्ट्रपति पद ग्रहण करने से पूर्व भारत रत्न प्राप्त कर लिया था? यानी राष्ट्रपति बनने से पहले ही भारत रत्न मिल गया था किसको? तो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी को। Option number C right answer है। अगला है, राष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित झगड़ों का निर्णय कौन करता है? तो साथियों राइट होगा सर्वोच्च न्यायालय, ऑप्शन नंबर बी यानी सुप्रीम कोर्ट। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति पद के लिए प्रत्याशी की आयु कम से कम कितनी होनी चाहिए? तो देखिए राष्ट्रपति पद के लिए प्रत्याशी की आयु कम से कम साथियों 35 वर्ष होनी चाहिए। ऑप्शन नंबर बी राइट है, 35 वर्ष। अगला क्वेश्चन है, किस राजनीतिक दल को हाल ही में राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता प्रदान हुई है? तो देखिए बहुजन समाज पार्टी और भारतीय जनता दल, इन दोनों को ही राइट होगा ऑप्शन नंबर सी, याद रखना। आज का अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस मुख्य न्यायाधीश को राष्ट्रपति पद पर आसीन होने का गौरव प्राप्त हुआ? यानी भारत के कौन से मुख्य न्यायाधीश हैं जो कि राष्ट्रपति पद पर आसीन हुए थे? तो देखिए करेक्ट होगा न्यायाधीश M Hidayatullah, option number A right answer है। राष्ट्रपति का चुनाव लड़ने की अधिकतम आयु कितनी होती है? तो अधिकतम कोई भी आयु सीमा नहीं होता है राष्ट्रपति के चुनाव के लिए, न्यूनतम आयु होता है 35 वर्ष, ये आपको याद रखना है। चलिए आगे देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, मंत्रिमंडल सचिवालय किसके अधीन होता है? तो देखिए मंत्रिमंडल सचिवालय जो होता है ये साथियों प्रधानमंत्री के अधीन कार्य करता है, राइट होगा ऑप्शन नंबर ए।
भारत की सर्वप्रथम चलती फिरती अदालत का शुभारंभ कहाँ हुआ? तो भारत की सर्वप्रथम चलती फिरती अदालत का शुभारंभ कहाँ हुआ था? याद रखिएगा हरियाणा में। राइट है साथियों, ऑप्शन नंबर डी हरियाणा। शिशुओं के अधिकारों के संरक्षण से संबंधित राष्ट्रीय आयोग का सभापति कौन है? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा साथियों आपका, याद रखिएगा शांता सिन्हा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो संविधान लागू होने के उपरांत किस मौलिक अधिकार पर सबसे अधिक मुकदमेबाजी हुई थी? तो राइट आंसर होगा संपत्ति के अधिकार को। देखिए संपत्ति के अधिकार को चौवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1978 के द्वारा मौलिक अधिकार की सूची से वैधानिक अधिकार बना दिया गया था। वर्तमान में संपत्ति का अधिकार जो है ये साथियों वैधानिक अधिकार है और ये संविधान के अनुच्छेद 300 का क में वर्णित है अभी वर्तमान में, याद रखना। तो संपत्ति के अधिकार पर ही सबसे ज्यादा मुकदमेबाजी हुई थी। ऑप्शन नंबर भी करेक्ट है। डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने किस मौलिक अधिकार को संविधान के हृदय तथा आत्मा की संज्ञा दी? तो राइट आंसर होगा संवैधानिक संरक्षण के अधिकार को। Option number C right answer है। अगला क्वेश्चन है, किसकी सिफारिश पर भारत की संचित निधि से राज्यों को सहायता अनुदान दी जाती है? तो देखिए राइट आंसर हो जाएगा साथियों वित्त आयोग की, याद रखना वित्त आयोग की सिफारिश पर। देखिए वित्त आयोग का गठन संविधान के अनुच्छेद 280 के अंतर्गत किया जाता है, याद रखना। अगला है, निवारक निरोध अधिनियम किस अधिकार पर प्रतिबंध लगता, लगाता है? तो निवारण निरोध अधिनियम जो है ये किस अधिकार पर प्रतिबंध लगाता है? तो देखिए राइट आंसर होगा स्वतंत्रता के अधिकार पर। राइट है साथियों, ऑप्शन नंबर सी। अगला है, शोषण के विरुद्ध अधिकार के अंतर्गत क्या आता है? तो देखिए शोषण के विरुद्ध अधिकार यह बताता है कि 14 वर्ष के कम आयु के बच्चों को कारखानों इत्यादि पर काम पर नहीं लगाया जा सकता है। तो राइट होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला है, भारत का नागरिक बनने के लिए निम्न में से कौन सी शर्त गलत है? तो देखिए भारत का नागरिक बनने के लिए जन्म द्वारा भी नागरिकता ले सकते हैं, वंशानुगत से भी नागरिकता ले सकते हैं और नगरीकरण से भी, नागरिकीकरण से भी नागरिकता ले सकते हैं, लेकिन संपत्ति अर्जन करके नागरिकता नहीं ले सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी गलत है। अगला क्वेश्चन है, राज्यों को भाषा के आधार पर गठित करने हेतु 1948 में गठित प्रथम आयोग का अध्यक्ष कौन था? तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा justice M K Dhar. Option number C right answer है। इस समय संपत्ति का अधिकार किस प्रकार का अधिकार है? तो मैंने आपको बताया वैधानिक अधिकार यानी कानूनी अधिकार, जो कि संविधान के अनुच्छेद 300 का क में वर्णित है साथियों। चलिए आगे देखते हैं, सरकार ने अस्पृश्यता को समाप्त करने के लिए संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत कार्यवाही की? तो राइट होगा अनुच्छेद 17। अस्पृश्यता यानी छुआछूत, छुआछूत को समाप्त किया गया था अनुच्छेद 17 में, और अनुच्छेद 18 जो है इसमें उपाधियों का अंत किया गया है, याद रखना। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में प्रदत्त मूलभूत अधिकारों को निलंबित करने वाली सत्ता कौन सी है? यानी मूल अधिकारों को निलंबित करने का अधिकार किसके पास है? तो देखिए राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी संसद के पास, याद रखना पार्लियामेंट।
अगला है, संविधान शोषण के विरुद्ध अधिकार किसे प्रदान करता है? तो देखिए शोषण के विरुद्ध अधिकार संविधान किसको प्रदान करता है? तो करेक्ट आंसर होगा केवल बच्चों को। Option number A right answer है। अगला है, भारतीय संविधान के अंतर्गत मौलिक अधिकारों को लागू करने का उत्तरदायित्व किसका है? तो मौलिक अधिकार को कौन लागू कर सकता है? तो देखिए राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, ए और बी दोनों, यानी उच्च न्यायालय, सभी उच्च, सभी न्यायालय, सभी न्यायालय के पास ये अधिकार है। ठीक है, एक सेकंड साथियों, यहाँ पर सी होगा, उच्च माफ करना, <laughs> देखिए उच्च न्यायालय और सर्वोच्च न्यायालय है ना, सी, तो सभी न्यायालय बोल सकते हैं हम इसको। ठीक है, चलिए आज का अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए मौलिक अधिकारों का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो साथियों मौलिक अधिकारों का मूल मुख्य उद्देश्य पूछा है तो याद रखिएगा व्यक्ति की स्वतंत्रता को सुनिश्चित करना। ऑप्शन नंबर सी केवल करेक्ट आंसर है। आज का अगला क्वेश्चन है, निम्न लेखों में से कौन सा व्यक्ति स्वतंत्रता का संरक्षक है? तो इनमें से कौन सा लेख है जो व्यक्ति स्वतंत्रता का संरक्षक लेख है? तो याद रखिएगा बंदी प्रत्यक्षीकरण लेख, ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार भारत में केवल नागरिकों को उपलब्ध है? तो भारत के नागरिकों को केवल उपलब्ध है इनमें से सभी अधिकार, भाषण की स्वतंत्रता, समुदाय और संघ बनाने का अधिकार, बिना शास्त्र शांतिपूर्वक एकत्रित होने की स्वतंत्रता, ये सभी अधिकार जो है या स्वतंत्रता स्वतंत्रता जो है वो केवल भारत के नागरिकों को उपलब्ध है। क्वेश्चन नंबर 100, पहली बार प्रस्तावना में संशोधन कब किया गया था? तो पहली बार प्रस्तावना में संशोधन साथियों बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 में ही किया गया था। Option number B correct answer हो जाएगा। चलिएगा आज का अगला क्वेश्चन है, संविधान निर्माताओं ने कौन सा लक्षण अमेरिका के संविधान से ग्रहण किया है? तो देखिए राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी, न्यायिक समीक्षा, मौलिक अधिकार, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को पद से हटाने की विधि, ये सभी अधिकार जो है अमेरिका के संविधान से लिया गया है। भारतीय संविधान का कौन सा भाग प्रेस की स्वतंत्रता को सुनिश्चित करता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना, अनुच्छेद 19, ऑप्शन नंबर सी। वर्तमान समय में भारत में कुल कितने राज्य तथा संघीय क्षेत्र हैं? तो याद रखना 28 राज्य तथा 8 संघीय क्षेत्र, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। निम्नलिखित में से किसको संविधान की आत्मा कहा गया है? तो देखिए इनमें से किसको संविधान की आत्मा कहा जाता है? तो याद रखना सभी साथी प्रस्तावना को, option number C right answer होगा प्रस्तावना। संविधान की प्रस्तावना में स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व के उद्देश्यों को जोड़ने की प्रेरणा कहाँ से मिली है? तो कहाँ से मिली है? तो साथियों फ्रांस के संविधान से या फ्रांस की क्रांति से, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। संघीय क्षेत्रों के दिन प्रतिदिन का प्रशासन कौन देखता है? यानी भारत के केंद्र शासित प्रदेशों के दिन प्रतिदिन का प्रशासन कौन देखता है? तो याद रखिएगा भारत के राष्ट्रपति, option number B right answer होगा। राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 ने समस्त देश को कितना राज्य तथा केंद्रीय प्रदेश दिया था? तो देखिए जब राज्य पुनर्गठन अधिनियम बना था 1956 में, उस समय भारत में देखिए 14 राज्य थे और 6 संघीय क्षेत्र थे, याद रखना, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। भाषा के आधार पर सर्वप्रथम गठित किया जाने वाला राज्य कौन सा है? तो राइट होगा आंध्र प्रदेश, जो कि 1956 में गठित किया गया था। भाषाई आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की प्रथम बैठक हुई, किस प्रमुख राजनीतिक दल ने इसका बहिष्कार किया था? तो देखिए इसका राइट आंसर होगा मुस्लिम लीग ने, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है, सन 1600 में अंग्रेजों द्वारा भारत में किस कंपनी का गठन किया गया था? तो देखिए सन 1600 में अंग्रेजों द्वारा भारत में किस कंपनी का गठन किया गया था? तो याद रखिएगा ईस्ट इंडिया कंपनी का, option number B right answer है साथियों। मौलिक अधिकारों के बारे में सुनवाई करने का अधिकार किसको दिया गया है? तो राइट आंसर है सर्वोच्च न्यायालय तथा उच्च न्यायालय दोनों को ही। अगला है, हिमाचल प्रदेश को पूर्ण राज्य का दर्जा कब दिया गया था? तो देखिए बहुत ज़्यादा ये क्वेश्चन पूछा जाता है, याद रखना 25 जनवरी 1971 को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संविधान सभा के प्रारूप समिति के सदस्यों की संख्या कितनी है? तो संविधान सभा के प्रारूप समिति के सदस्यों की संख्या कितनी थी? तो याद रखिएगा साथियों करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 4, है ना। और इसके अध्यक्ष कौन थे? तो बी आर अंबेडकर। संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार पद पर किसकी नियुक्ति की गई थी? तो देखिए संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? तो B N Rao, option number B right answer हो जाएगा साथियों। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति के त्यागपत्र की सूचना उपराष्ट्रपति किसको देता है? तो राइट है साथियों ऑप्शन नंबर सी लोकसभा अध्यक्ष को। आगे देखिए, गोवा को 25वां राज्य का दर्जा कब दिया गया था? तो साथियों गोवा को 25वां राज्य का दर्जा 30 मई 1987 को दिया गया था, option number C right answer है। सिक्किम भारत का 22वां राज्य कब बना था? तो देखिए सिक्किम भारत का 22वां राज्य 26 अप्रैल 1975 को बना था, राइट होगा ऑप्शन नंबर सी। लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण की योजना करने वाली समिति का क्या नाम है? मैंने अभी आपको बताया था कि पंचायती राज से संबंधित है लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण। इसकी योजना करने वाली समिति का नाम आपसे पूछा है तो याद रखिएगा बलवंत राय मेहता समिति, option number D right answer है। चलिए अगला है, न्यायमूर्ति यूसी बनर्जी आयोग का गठन किया गया था किसके लिए? तो देखिए न्यायमूर्ति यूसी बनर्जी आयोग का गठन किया, किया गया था साथियों गोधरा दंगों की जांच के लिए। देखिए गोधरा दंगा जो कि साथियों गुजरात में हुआ था 2002 में, याद होगा आपने पढ़ा होगा, ठीक है। चलिए आज का अगला क्वेश्चन है, किसी राज्य में अनुच्छेद 356 के अंतर्गत राष्ट्रपति शासन सामान्यतः अधिकतम कितनी अवधि के लिए लगाया जा सकता है? तो देखिए अनुच्छेद 356 के अंतर्गत राष्ट्र, राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है, यह अधिकतम कितनी अवधि के लिए लगाया जा सकता है? तो याद रखना 3 वर्ष के लिए और न्यूनतम 6 महीने के लिए। अगला क्वेश्चन है, देश के सभी नागरिकों को एक विशिष्ट पहचान संख्या प्रदान करने की केंद्र सरकार की महत्वाकांक्षी योजना का क्या नाम है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए आधार संख्या। आपका एक आधार नंबर है ना, सभी के पास एक नंबर है, वह है आधार नंबर जो आपके नागरिकता को दर्शाता है, तो आधार करेक्ट होगा ऑप्शन नंबर ए। संविधान के किस अंग में लोक कल्याणकारी राज्य की अवधारणा निहित है? तो देखिएगा राइट आंसर हो जाएगा साथियों राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। राज्य का नीति निर्देशक तत्व जो कि संविधान के भाग 4 में उल्लेखित है, जो कि आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। 36 से 51 नंबर अनुच्छेद में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के बारे में बताया गया है। संविधान का अनुच्छेद 360 किसका प्रावधान है? तो देखिए संविधान के अनुच्छेद 360 में किसका प्रावधान है? तो वित्तीय आपात की स्थिति लागू करने का। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। देखिए वित्त आयोग के बारे में अनुच्छेद 280 में बताया गया है और भारत के अटॉर्नी जनरल के बारे में अनुच्छेद 76 में बताया गया है। अगला क्वेश्चन है, भारत में सर्वप्रथम 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को पंचायती राज व्यवस्था का शुभारंभ किया गया। यह कहाँ से शुरू हुआ था? तो नागौर से, राजस्थान से। Option number A Nagaur Rajasthan correct answer हो जाएगा। सिंपल क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, किस केंद्र शासित प्रदेश का अपना उच्च न्यायालय है? तो देखिएगा राइट आंसर होगा लक्षद्वीप का भी नहीं है, दमनदीप का भी नहीं, पांडिचेरी का भी नहीं। ऑप्शन नंबर डी राइट होगा, कोई नहीं, केवल नई दिल्ली का है, है ना। दिल्ली याद रखना, दिल्ली जो है एकमात्र केंद्र केंद्र शासित प्रदेश है जिसका उच्च न्यायालय है। किस उच्च न्यायालय में सर्वाधिक संख्या में न्यायाधीश कार्यरत है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी इलाहाबाद उच्च न्यायालय, जो कि सबसे बड़ा उच्च न्यायालय है। अगला क्वेश्चन है, संसद द्वारा देश में सूचना पाने का अधिकार यानी राइट टू इंफॉर्मेशन संबंधी विधेयक कब पारित किया गया? तो देखिए राइट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा सभी साथी, तो जून 2005 में। Option number C right answer होगा। अगला है, सरकारिया आयोग का संबंध किससे है? तो सरकारिया आयोग का संबंध है साथियों केंद्र राज्य संबंधों से। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। पहले वित्त आयोग का गठन उन्नीस सौ इक्यावन में किया गया, इसके अध्यक्ष कौन थे? तो देखिए पहले वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो केसी नियोगी। बहुत ज्यादा ही क्वेश्चन पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन है, प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो देखिए प्रारूप समिति यानी ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष कौन थे? तो Bhimrao Ambedkar, option number D. भारतीय नागरिकों को प्राप्त मूल अधिकारों की संख्या कितनी है? यानी कितने मूल अधिकार है वर्तमान में? तो छह याद रखना, और कितने मूल कर्तव्य हैं? तो ग्यारह याद रखना। चलिए अगला क्वेश्चन है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को स्थायी अध्यक्ष कब चुना गया था? तो साथियों संविधान सभा का गठन किया गया था 9 दिसंबर 1946 को, और इस समय यानी 9 दिसंबर को, माफ करना, 9 दिसंबर 1946 को किसको अध्यक्ष चुना गया था? तो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जी को अस्थायी रूप से, और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को स्थायी रूप से अध्यक्ष चुना गया था कब? तो 11 दिसंबर 1946 को। राइट होगा ऑप्शन नंबर ए। अगला है, बिहार पुनर्गठन अधिनियम 2000 के अनुसार निम्नलिखित में से किसे सम्मिलित किया गया था? तो देखिए राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी झारखंड राज्य को। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा भाग नागरिकता से संबंधित है? तो देखिए राइट आंसर होगा साथियों भाग दो, याद रखना, जो कि नागरिकता से संबंधित है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 12 से अनुच्छेद 35 मुख्यतः मौलिक अधिकारों से संबंधित है, जो कि भारतीय संविधान के कितने भाग में दिया गया है? तो जैसे कि मैंने अभी आपको बताया भाग तीन में, option number C right answer हो जाएगा साथियों। चलिए अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का निर्माण किसके द्वारा किया गया? तो भारतीय संविधान का निर्माण किसके द्वारा किया गया था? संविधान सभा के द्वारा। राइट है ऑप्शन नंबर बी। आगे देखते हैं, देखिएगा संसद को राज्य सूची के विषयों पर कानून बनाने का अधिकार दे सकती है, इनमें से कौन? तो याद रखिए राइट आंसर हो जाएगा साथियों ऑप्शन नंबर डी राज्यसभा। देखिए राज्यसभा जो है ये संसद को राज्य सूची के विषयों पर कानून बनाने का अधिकार दे सकती है।
अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में राष्ट्रपति के चुनाव का तरीका किस देश से लिया गया है? तो देखिए राइट आंसर होगा आयरलैंड के आयरलैंड से। याद रखना, भारत में जो राष्ट्रपति चुनाव लड़ने का तरीका है वो किस देश के संविधान से लिया गया है? तो आयरलैंड के। याद रखना, भारत के राष्ट्रपति के बारे में संविधान के अनुच्छेद बावन से इकसठ में बताया गया है। चलिए आज का अगला क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत केंद्र सरकार राज्य सरकारों को निर्देश दे सकती है? तो राइट आंसर हो जाएगा साथियों अनुच्छेद दो सौ छप्पन के अंतर्गत। देखिए अनुच्छेद दो सौ छप्पन के अंतर्गत जो है साथियों केंद्र सरकार राज्य सरकार को निर्देश निर्देश दे सकती है। अनुच्छेद दो में अंतर्राज्यीय परिषद के गठन का प्रावधान है। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में राष्ट्रपति शासन और अनुच्छेद 370 का संबंध था जम्मू कश्मीर के अलग संविधान से, जो कि हटा दिया गया है। देखिए संविधान के किस अनुच्छेद के आधार पर देश में वित्तीय आपात की घोषणा की जा सकती है? तो अभी मैंने आपको बताया था अनुच्छेद 360 के अंतर्गत। Option number C right answer हो जाएगा। आज का अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद को संविधान की आत्मा के नाम से जाना जाता है? तो संविधान की आत्मा किसे कहा जाता है, किस अनुच्छेद को? तो अनुच्छेद 32 को। Option number B correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बसपा का पूरा नाम क्या है? तो साथियों बसपा का पूरा नाम है बहुजन समाज पार्टी। करेक्ट होगा option number A Bahujan Samaj party. Aam Aadmi party का गठन किस वर्ष किया गया था? तो राइट आंसर होगा साथियों याद रखना 26 नवंबर 2012 को। कहां पर? तो दिल्ली के जंतर मंतर में। इसके सुप्रीमो हैं अरविंद केजरीवाल जी, जो कि दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं। निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है? चलिए देखते हैं ऑप्शंस। तो देखिए समानता का अधिकार मौलिक अधिकार है, स्वतंत्रता का अधिकार मौलिक अधिकार है, शोषण के विरुद्ध अधिकार ये भी मौलिक अधिकार है, लेकिन संपत्ति का अधिकार ये मौलिक अधिकार नहीं है, कानूनी अधिकार है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। भारतीय संविधान की कौन सी विशेष व्यवस्था दक्षिण अफ्रीका के संविधान से ली गई है? तो राइट आंसर होगा संविधान में संशोधन। ऑप्शन नंबर सी अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अंतर्गत किया जाता है। आज का अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की स्थापना कब हुई थी? तो देखिए राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे में हुई थी। राइट है ऑप्शन नंबर डी। आज का अगला क्वेश्चन है, भारतीय राजनीतिक पार्टी एआईटीसी का पूरा नाम क्या है? तो एआईटीसी का पूरा नाम क्या है साथियों? तो ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ अंठानवे में की गई थी और इसके सुप्रीमो कौन है? तो ममता बनर्जी, जो कि पश्चिम बंगाल की कौन है? मुख्यमंत्री हैं। चलिए अगला है, ब्रिटिश ने किस वर्ष में भारत की संविधान सभा को बनाने हेतु मांग को स्वीकार कर लिया था? तो राइट है 1940 में। ऑप्शन नंबर सी याद रखिएगा। भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अधिनियम के अनुसार संसद में भारत के राष्ट्रपति और दोनों सदन शामिल हैं? तो देखिए राइट आंसर है अनुच्छेद उन्यासी में। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, जो कि भारत के संसद के बारे में बताता है साथियों। आज का अगला क्वेश्चन है, हमारे राष्ट्र के समक्ष लोगों की आशाओं और आकांक्षाओं के साथ साथ आदर्शों का भी वर्णन किया गया है किसमें? तो राइट आंसर है प्रस्तावना में। ऑप्शन नंबर भी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पंचायत राज ये सूची है साथियों, किस किस प्रकार का सूची है? तो देखिए पंचायत राज जो है ये राज्य सूची का विषय है, तो राइट होगा ऑप्शन नंबर सी।
भारतीय संविधान द्वारा दिए गए निम्नलिखित मौलिक अधिकारों के कारण गैर अनुदान अल्पसंख्यक संस्थानों को आरटीआई अधिनियम के दायरे से बाहर रखा गया है। किस अनुच्छेद में ये जानकारी मिलती है? तो याद रखना अनुच्छेद 30 का एक में। Option number D correct answer हो जाएगा। अगला, राज्यसभा के सदस्य जो हर दूसरे वर्ष सेवानिवृत्त हो जाते हैं, तो देखिए राज्यसभा के कुल सदस्यों की संख्या होती है 250, ठीक है। और साथियों इसके आ, एक तिहाई सदस्य जो होते हैं हर दो वर्ष में रिटायर हो जाते हैं, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, एक तिहाई। अगला है, यदि भारत के राष्ट्रपति त्यागपत्र देना चाहे तो उन्हें यह त्यागपत्र किसको संबोधित करना होगा? तो राइट आंसर है साथियों भारत के उपराष्ट्रपति को, ऑप्शन नंबर सी। उपराष्ट्रपति पद का उल्लेख संविधान के अनुच्छेद तिरसठ में किया गया है। अगला क्वेश्चन है, राज्यसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी होती है? तो 250, ऑप्शन नंबर सी। और साथियों लोकसभा का भी याद रखिएगा पाँच सौ बावन होता है अधिकतम सदस्य संख्या। अगला क्वेश्चन है, देखिए निम्नलिखित अनुच्छेदों में से किसमें सहकारी समिति बनाने का अधिकार वर्णित है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अनुच्छेद 19 का खंड 1 का सी में, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। अगला है, देखिएगा समान कार्य के लिए समान वेतन भारत के संविधान में सुनिश्चित किया गया एक क्या है? तो समान कार्य के लिए समान वेतन ये साथियों राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत का एक अंग है, तो राइट होगा ऑप्शन नंबर डी राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत का अंग। अगला क्वेश्चन है, भारतीय नागरिकों के लिए एक समान सिविल संहिता प्राप्त करने की बात किसमें कही गई है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो अनुच्छेद 44 में, option number A correct answer हो जाएगा। अगला है, शराबबंदी संविधान की किस धारा में निर्देशित किया गया है? तो शराबबंदी जो है यह संविधान की किस धारा में निर्देशित है? तो धारा सैंतालीस में, 47 में, option number B correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट है, 500 से अधिक रजवाड़ों यानी देसी रियासतों के भारत में विलय के लिए कौन उत्तरदायी था? तो देखिए राइट है Sardar Vallabh Bhai Patel, option number C. संविधान के प्रवर्तन के समय राज्यों को चार श्रेणियों में अ, ब, स और द में बांटा गया था। इन श्रेणियों को किस वर्ष समाप्त किया गया था? तो राइट आंसर होगा 1956 में, ऑप्शन नंबर सी याद रखिएगा। अगला है, किस वर्ष गोवा सहित अन्य पुर्तगाली बस्तियों को भारतीय संघ का राज्य क्षेत्र बनाया गया था? तो राइट है ऑप्शन नंबर ए 1961 में। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, संपत्ति का अधिकार वैधानिक अधिकार है या बताया गया है किस अनुच्छेद में? तो देखिए मैंने अभी आपको बताया था अनुच्छेद 300 का क में, option number D right answer है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में नई अखिल भारतीय सेवा की स्थापना प्रदान करता है? तो देखिए नई अखिल भारतीय सेवा की स्थापना प्रदान करता है कौन सा अनुच्छेद? तो याद रखिएगा अनुच्छेद 312, option number A right answer है।
संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा संघ और राज्यों के लिए लोक सेवा आयोग का प्रावधान किया गया है? तो देखिए लोक सेवा आयोग का प्रावधान संविधान के कौन से अनुच्छेद में किया गया है? तो अनुच्छेद 315 में। राइट होगा ऑप्शन नंबर डी। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन है, संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगी जिनका प्रयोग वह स्वयं या अपने अधिकारियों के द्वारा करेगा। इसका प्रावधान कौन से अनुच्छेद में है? तो राइट आंसर है साथियों अनुच्छेद तिरपन में। Option number C right answer है। अगला है, संविधान के किस अनुच्छेद में उपराष्ट्रपति पद का प्रावधान किया गया है? तो अनुच्छेद तिरसठ में। Option number C correct answer हो जाएगा। संविधान का कौन सा अनुच्छेद मंत्रिपरिषद के गठन के बारे में आधारभूत नियम निर्धारित करता है? तो देखिए राइट आंसर है अनुच्छेद पचहत्तर। Option number C right answer हो जाएगा साथियों। अगला है, भारतीय संविधान की संरचना किस प्रकार की है? तो देखिए भारतीय संविधान की जो संरचना है वो कुछ एकात्मक है तथा कुछ कठोर है। Option number C. भारतीय संविधान के अंतर्गत संघ और राज्यों के बीच शक्तियों का विभाजन किसकी प्रेरणा पर आधारित है? तो राइट आंसर होगा कनाडा, कनाडा के प्रेरणा पर, यानी कनाडा के संविधान से लिया गया है। भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य का विचार लिया गया है किस देश से? तो देखिए भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य का विचार ये रूस के संविधान से लिया गया है। मौलिक कर्तव्य जिसका प्रावधान संविधान के भाग चार का ए में वर्णित है और अनुच्छेद इक्यावन का ए में। और कितने मौलिक कर्तव्य हैं? तो ग्यारह, जिसको बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा जोड़ा गया था स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर, जो कि बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम हुआ था। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी एक संविधान का अंग नहीं है? देखिए वित्त आयोग भी है, इसका प्रावधान संविधान के अनुच्छेद दो सौ अस्सी में है। अंतर्राज्यीय परिषद का गठन अनुच्छेद दो सौ तिरसठ, निर्वाचन आयोग का गठन अनुच्छेद तीन सौ चौबीस, लेकिन योजना आयोग जो है ये साथियों संविधान का अंग नहीं है। तो option number D correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अखिल भारतीय महासंघ स्थापित करने का प्रावधान शामिल किया गया है, आ, शामिल किया गया था कब? तो देखिए करेक्ट आंसर होगा भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस में। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। अगला, मुसलमानों के लिए अतिरिक्त निर्वाचक मंडल प्रारंभ में किसके द्वारा लाया गया था? तो राइट है साथियों मार्ले मिंटो सुधार उन्नीस सौ नौ के द्वारा। नेक्स्ट है, वित्त आयोग का गठन कितनी अवधि के लिए किया जाता है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी पांच वर्ष की अवधि के लिए, याद रखना। आज का अगला क्वेश्चन है, भारत के किस एकमात्र संघ राज्य क्षेत्र का अपना उच्च न्यायालय है? तो दिल्ली का। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। अंतर्राज्यीय परिषद की नियुक्ति कौन करता है? तो साथियों अंतर्राज्यीय परिषद की नियुक्ति कौन करता है? तो भारत के राष्ट्रपति। Option number D correct answer हो जाएगा। अगला है, अखिल भारतीय सेवाओं की नियुक्ति की जाती है किसके द्वारा? तो अखिल भारतीय सेवाओं की भी नियुक्ति जो है भारत के राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। इसका प्रावधान अनुच्छेद के तीन सौ बारह में किया गया है।
अगला है प्रशासकीय, देखिए प्रशासकीय सेवाओं की नियुक्ति कौन करता है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ भी आपका, माफ करना, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, संघ लोक सेवा आयोग यानी यूपीएससी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में योजना आयोग का प्रथम अध्यक्ष कौन था? तो राइट है ऑप्शन नंबर ए पंडित जवाहरलाल नेहरू जी। अगला है मुख्य निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति तथा उसको उसके पद से हटाने का अधिकार निम्नलिखित में से किसको है? तो करेक्ट है ऑप्शन नंबर सी भारत के राष्ट्रपति के पास। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन राज्य सूची में नहीं है? तो साथियों देखिए राज्य सूची के अंतर्गत जेल, सिंचाई और कृषि आता है, लेकिन सुरक्षा राज्य सूची का विषय नहीं है, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। भारतीय लोक प्रशासन संस्थान की स्थापना कब हुई थी? तो भारतीय लोक प्रशासन संस्थान की स्थापना कब हुई थी? याद रखिएगा मार्च उन्नीस सौ चौवन में, ऑप्शन नंबर सी। अगला है संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत हिंदी को राज्य भाषा के रूप में दर्जा दिया गया है? तो देखिए राइट है ऑप्शन नंबर ए अनुच्छेद 343 का एक में। आज का अगला क्वेश्चन है भारत की निर्वाचन पद्धति निम्न में से किस देश की निर्वाचन पद्धति के अनुरूप है? तो ब्रिटेन के। राइट है ऑप्शन नंबर ए ब्रिटेन। भारत के विभिन्न राजनीतिक दलों को राष्ट्रीय या क्षेत्रीय दल का दर्जा देने का अधिकार किसको है? तो राइट आंसर होगा चुनाव आयोग को, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। अगला है भारत में उच्चतम न्यायालय न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या बढ़ाने का अधिकार किसके पास है? तो साथियों यह अधिकार भारत के संसद के पास है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। अगला है किसी भाषा को किसी राज्य भाषा के रूप में अंगीकार करने का अधिकार किसे है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा राज्य विधानमंडल को, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा राष्ट्रपति करता है? तो देखिए अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत, option number C correct answer हो जाएगा। अगला है राज्यपाल का पद गाड़ी के पांचवें पहिए के समान बनकर रह गया था, यह किस युग में? तो याद रखिएगा साथियों करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी नेहरू युग में। भारत का सबसे बड़ा उच्च न्यायालय कौन सा है? तो देखिए भारत का सबसे बड़ा उच्च न्यायालय जो है वह है साथियों इलाहाबाद उच्च न्यायालय, ऑप्शन नंबर ए। और निम्न उच्च न्यायालय में से कौन एक से अधिक राज्य अथवा केंद्र शासित प्रदेश के लिए है? तो याद रखना गुवाहाटी उच्च न्यायालय। यानी अगर आपसे पूछे किस उच्च न्यायालय का क्षेत्राधिकार सबसे बड़ा है तो गुवाहाटी उच्च न्यायालय का, और अगर आपसे पूछे कौन सा उच्च न्यायालय सबसे बड़ा है तो इलाहाबाद उच्च न्यायालय, याद रखना। अगला क्वेश्चन है विधानसभा अध्यक्ष अपना त्यागपत्र किसको देता है? तो राइट है विधानसभा के उपाध्यक्ष को, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है भारत सरकार का प्रमुख विधि अधिकारी कौन होता है? तो राइट है साथियों ऑप्शन नंबर बी भारत के महान्यायवादी यानी attorney general of India. Bharat सरकार के सर्वोच्च शासकीय अधिकारी कौन है? तो देखिए भारत सरकार के सर्वोच्च शासकीय अधिकारी कौन होते हैं? तो याद रखिएगा भारत के मंत्रिमंडल सचिव, ऑप्शन नंबर सी। चलिए आगे देखते हैं। अगला है भारत के प्रधानमंत्री ये होते हैं, मनोनीत होते हैं, चयनित होते हैं या नियुक्त होते हैं या निर्वाचित होते हैं। तो देखिए भारत के जो प्रधानमंत्री है वो नियुक्त होते हैं, उसकी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति करते हैं, ऑप्शन नंबर सी। विधान परिषद को समाप्त करने वाला आखिरी राज्य कौन सा है?
तो साथियों विधान परिषद को समाप्त करने वाला आखिरी राज्य तमिलनाडु, याद रखना, ठीक है। आंध्र प्रदेश, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, इन तीनों राज्यों में विधान परिषद है, टोटल छह राज्यों में है, याद रखना। निम्न में से किस राज्य में द्वि, देखिए द्विसदनात्मक विधायिका नहीं है, यानी आ, जिसको बोलते हैं हम विधान परिषद नहीं है। देखिएगा बिहार में भी है, राजस्थान, एक सेकंड साथियों, बिहार में भी है, राजस्थान में भी, राजस्थान में नहीं है, ठीक है, कर्नाटका में है, महाराष्ट्र में है, ठीक है। इसके अलावा साथियों आंध्र प्रदेश में है, पश्चिम बंगाल में है और उड़ीसा में है। तो राजस्थान में नहीं है तो राइट होगा ऑप्शन नंबर बी राजस्थान। अगला है, भारत की संघीय व्यवस्थापिका को किस नाम से जाना जाता है? तो देखिए भारत की संघीय व्यवस्थापिका को किस नाम से जाना जाता है? तो याद रखिएगा साथियों संसद के नाम से, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है, राज्यसभा द्वारा लोकसभा को धन विधेयक कितने समय में लौटा दिए जाने चाहिए? तो याद रखिएगा चौदह दिनों के भीतर। चलिए अब इस क्वेश्चन का आंसर जो है आप लोग साथियों कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए कि भारतीय संसद के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन का सभापतित्व कौन करता है, ठीक है। भारत के राष्ट्रपति, भारत के महान्यायवादी, भारत के उपराष्ट्रपति या लोकसभा अध्यक्ष। इसका कोई एक आंसर होगा, आप लोग सभी कमेंट कर दीजिए। साथ ही क्लास को लाइक कर देना और साथियों अगर आप में से कोई भी नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक स्वस्थ रहें। जय हिंद साथियों, वंदे मातरम।